नमस्कार मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं हिल्थ इंडिया जो हम बात करते हैं आपके और हमारे सेहत के बारे में कोरोना वैरिस के नए वारियंट को ओमिक्रोन को लेकर विश्व स्वास संगठेन यानि की डवलुएचो ने वारियंट ओफ कंसर्न यानि की चिंता जनक भूशित किया है लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या इस वैरियंट का पता लगाने में आटी पीसिया टेस्ट कारगर है इस बारे में डवलुएचो का बयान सामने आया है डवलुएचो ने कहा है कि जो बरतमान लैब में कोविड की जाच चल रही है उसमें टेस्टिंग के दोरान नए वैरियंट की पहचान हुई है लेकिन कुछ लैब ने ये बताया है कि आटी पीसिया टेस्ट में तीन टार्गेट जीन में से एक जीन का पता नहीं चला है ऐसे में इस टेस्ट को इस वैरियंट के मारकर के तोर पर उपयोग नहीं किया जा सकता वहीं पहले के इस variant के जो सामने आए हैं उनमें genetic sequencing के बाद ही पता चल पाता था कि ये कौन सा variant है WHO ने देशों से कहा है कि वे सर्विलांस बढ़ा है साथी sequencing पर भी फोकस करे जिनोम sequencing के माध्यम से पूरा डाटा तयार करे 24 नमबर को इस variant का सबसे पहले दक्षिन आफ्रिका में पता चला था अब आये जानते हैं कि आखरकार RT-PCR टेस्ट होता क्या है आपको बता दे कि Omicron बहुत तेजी से फैलता है लेकिन कुछ वे ज्यानिकों ने ये भी बताया कि भारत में जितनी भी RT-PCR लैब है वे Omicron और दूसरे variant में अंतर नहीं कर पाती है क्योंकि RT-PCR टेस्ट से यही पता चल पाता है कि कोई व्यक्ति शंक्रमित है या नहीं है लेकिन इसके लिए Genome Sequencing की जाती है वहीं ये भी समझने की जरूरत है कि हर एक संक्रमित सैंपल Genome Sequency के लिए नहीं भेजा जा सकता ये प्रकडिया काफी धीमी है कठीन होने के साथ-साथ ये प्रकडिया काफी महंगी भी होती है एक अनुवान के मताबिक सभी Positive सैंपल में से 2-5 फीजदी जाच के लिए भेज जाते है RT-PCR टेस्ट में शरीर में मौझूद वाइरस का Genetic Material दिखता है तो आएए जानते हैं आखिरकार क्यों जरूरी है RT-PCR टेस्ट RT-PCR टेस्ट में कोरोना वाइरस Spike Protein में पहचान करता की तलाश करते हैं यानि वह किस तरह शरीर में आया या Spike Protein में Mutation हुए हैं जैसा Omicron variant के साथ हुआ है ऐसे में ये भी संभावना है कि RT-PCR टेस्ट में Mutation की पहचान ना हो पाए और COVID Report निगेटिव आ जाए लेकिन या भी ध्यान देनी की जरूरत है कि RT-PCR टेस्ट एक से ज़्यादा पहचान करता की तलाश करता है ऐसे में अगर स्पाइकल प्रूटीन में पहचान करता की पुस्टी नहीं हो पाती है तो ऐसे में इस बात की तस्दीक करता है कि ये infection Omicron variant के कारण हो सकता है आपको पता दे तो overall बात यही है कि अभी तक ये पता नहीं चलपाया है कि RT-PCR टेस्ट से Omicron variant का पता लगाया ज़ा सकता है या नहीं लगा ज़कता है अगर अधिकतर वैज्ञानिकों की बात करें तो उन्होंने दावा किया है कि RT-PCR टेस्ट इसमें नकाम साबित हुआ है अब देखना यह है कि Omicron की टेस्टिंग के लिए क्या कुछ नई equipment आप आते हैं या फिर क्या कुछ नया होता है बागी की तमाम जानकारिओं के लिए आप बने रहे हमारे साथ हमारी चानल को सब्सक्राइब करें फेसबुक पीच को लाइक करें धन्यवाद खेंदिया के विडियो की सबसे पहले नॉटिविकेशन पाने के लिए बेल आईकन प्रेस करें